हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो आप भी अपना खुद का एक eCommerce business स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर आप एक multi vendor grocery store, multi vendor fashion site start करना चाहते हैं, तो मैं आज की वीडियो में आपकी हेल्प करने वाला हूँ किस तरह से आप इस तरह की एक इंटरेस्टिंग वेबसाइट बना सकते हैं जो कि चाहे आप ग्रोसरी डिलीवरी के लिए यूज़ कर सकते हैं, चाहे एक मल्टी स्टोर के लिए यूज़ कर सकते हैं जिसमें आप A to Z product sell कर सकते हैं, या किसी भी कैटेगरी के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, पर that's going to be multi vendor. Multi vendor मतलब कि जैसे कि फ्लिपकार्ट में मार्केट प्लेस होती है, कोई और किसी और का प्रोडक्ट होता है, आप सेल करते हो, आप बेसिकली शिपिंग प्रोवाइड कराते हो और एक platform प्रोवाइड कराते हो, इस तरह का मल्टी वेंडर। तो शुरू करें तो इसके लिए हमें जो स्क्रिप्ट चाहिए उसका नाम है फार्मार्ट। ठीक है, सिंगल मल्टी वेंडर आपके साइड आप चाहे तो सिंगल भी सेल कर सकते हैं, चाहे तो मल्टी वेंडर भी सेल कर सकते हैं। इसमें ऑलमोस्ट जितनी भी आपकी रिक्वायरमेंट है, बेसिक रिक्वायरमेंट है एक अच्छी खासी स्टेज तक जाने के लिए, वो सब फुलफिल होती है। मतलब आपको कोई और चीज़ रिक्वायरमेंट नहीं। इतना ईजी इंटरफेस है कि कुछ पूछिए मत। थोड़ा स्टार्टिंग में टफ लग सकता है, पर मैं अभी आपको बहुत आसान कर दूंगा। तो बिना किसी तरीके ऑलरेडी हमारे पास कोड है कैसे स्टार्ट करना सब कुछ, तो इसको हम अभी के लिए यहाँ पे इसको कर देते हैं। इनके हमें कोई इमेज चाहिए हो, क्योंकि इतना सारा इमेज तो हम नहीं डालने वाले हैं। तो फर्स्ट आपको अपनी वेबसाइट की होस्टिंग पे जाना है और होस्टिंग पे जाने के बाद आपको अपना जो फाइल आपने ली होगी उसको आपको अपलोड कर देना है। तो मैं फाइल को अपलोड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास फाइल है। जब तक ये फाइल अपलोड हो रही है तब तक हम एक काम करते हैं, पहले इसे अपलोड हो ही जान देते हैं। तो हमारे पास फाइल अपलोड हो गई है, इसे एक्सट्रैक्ट कर देते हैं। ठीक है, और फाइल्स अपलोड हो जाने के बाद जो आपको मेन चीज़ करनी है वो आपको, आपको अपनी होस्टिंग्स पे जाना है। होस्टिंग पे जाने के बाद आपको डाटाबेस क्रिएट करना है। तो हमने फाइल अपलोड कर दी। नेक्स्ट चीज़ है हमें डाटाबेस पे जाना है और यहाँ पे हम एक डाटाबेस क्रिएट कर लेते हैं। जब तक डाटाबेस क्रिएट हो रहा है तब तक जहाँ पे हमने फाइल अपलोड करी है उस, उस डोमेन को खोल लेते हैं। मेरे केस में मैं सब डोमेन यूज़ कर रहा हूँ, आपके केस में सब डोमेन ना होते हुए मेन डोमेन होगा। कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ पे आपको देखते हैं हमारा डाटाबेस क्रिएट हो गया। तो हमारा डाटाबेस क्रिएट हो गया। तो मैं डाटाबेस का नेम कॉपी कर लेता हूँ। या अगर इनके आपके इसमें ग्रीन नहीं है तो सर्वर रिक्वायरमेंट, तो बेसिकली कहीं पे परमिशन इशू बेसिकली होते हैं, तो आपको राइट क्लिक करके वहाँ पे परमिशन देने पर। मेरे केस में ग्रीन है तो फिर मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। यहाँ पे डाटाबेस में आपको यहाँ पे डालना है लोकल होस्ट। ठीक है, आपको यहाँ से डाटाबेस सेलेक्ट कर लेना, आप कौन सा यूज़ करें, माई एस क्यू एल, एस क्यू लाइट। ठीक है, तो मोस्टली केसेस में ये माई एस क्यू एल आएगा। यहाँ पे आप अपनी जो भी कंपनी का आपका नाम है आप वो डाल सकते हैं, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे पोर्ट सेलेक्ट कर लेगा। डाटाबेस का नेम, डाटाबेस का यूज़र नेम और डाटाबेस के क्रेडेंशियल्स जो भी आपको डालने हैं वो आप डाल दीजिए। तो यहाँ पे हमने एक डेमो क्रेडेंशियल डाल दिया है, एज यू कैन सी। तो यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं।
अब यहाँ पे आप अपना नाम डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस केस में मैं अपना नाम डाल देता हूँ, लास्ट नेम। यहाँ पे हमें नाम डालना है जो एडमिन का, तो हम एडमिन के जगह यहाँ पे रैंडमली इंफॉर्मेशन डाल देते हैं। मेरे केस में मैं टेम्परेरी इंफॉर्मेशन यूज़ करता हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे डेमो के लिए बना रहा हूँ। आपके केस में अगर ऐसे आप एग्जिस्टिंग साइट पे बना रहे हैं तो आप अपनी जो रियल इन्फॉर्मेशन है आप वो डालेंगे। तो जो भी आपने लॉगिन इन्फॉर्मेशन डाली थी एडमिन के लिए जस्ट अभी अभी, वो इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे डाल देंगे अगेन, तो जिससे कि आपको एक्सेस मिल जाए एडमिन पैनल पर। देखिए योर ऐप लिख के आ रहा है, यहाँ पे जो भी आपकी कंपनी का नाम आपने डाला होता वो लिख के आता। तो हमने योर ऐप के संग ही कंटिन्यू किया था, इसलिए यहाँ पे योर ऐप ही लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें बेसिक आपको आ गई हैं कि आपको अपना जो भी आपको लोगो आपकी कंपनी का आप उसे यहाँ पे डाल सकते हैं। फैब आइकन जो कि ऊपर दिखता है वो, एडमिन आइकन जो यहाँ पे दिख रहा है, और same choose the favicon यहाँ पे आपको दिखेगा। यहाँ पे आप कलर थीमिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अपना जो भी आपका कंपनी का आप नाम डालना चाहते हैं वो डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बोलेगा ओके। तो ऑलमोस्ट बेसिक सेटिंग्स हमारी हो चुकी है, ठीक है। नया वर्जन अपडेट है और थोड़ा लाइसेंस का इशू दिखा रहा है कि हमें वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे जाकर लाइसेंस डालना होगा, ठीक है। तो अभी के लिए मैं उसे स्किप कर रहा हूँ। तो यहाँ पे forty six, thirty, sixty five, ten customer और रिव्यू है। तो देखते हैं साइट किस तरह की दिख रही है। साइट देखिए बिल्कुल पूरी सही दिख रही है। साइड में बस बेसिकली क्या है, इमेजेस डाउनलोड नहीं हो, हुई होती हैं तो वो ब्लैंक दिख रही हैं। तो जैसे ही आप अपनी जो भी प्रोडक्ट डालेंगे उनकी इमेजेस डालेंगे तो यह फुलफिल हो जाएगी। तो फर्स्ट हम पहले eCommerce के फंक्शंस के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे पेजेस के ऑप्शंस है। तो इनकेस आपको कोई भी पेजेस क्रिएट करना है, टर्म्स एंड कंडीशन, कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग या कोई भी चीज़, तो वो आप यहाँ से क्रिएट करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पेज होता है वो होता है return policy, terms and condition and, and आपका काफ़ी सारी इस तरह की जो आपके होते हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे डाल सकते हैं, क्योंकि इसके बिना आपका पेमेंट गेटवे नहीं होगा। तो आपने यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करके क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एडिट न्यू पे क्लिक करेंगे, ये बेसिकली आ गया। तो आप एच टी एम एल में डिजाइन करके यहाँ पे डाल सकते हैं। अब मेन चीज़ पे जो चलते हैं वो हम चलते हैं eCommerce सेक्शन में हमको जाना है। तो सबसे पहली चीज़ हमको यहाँ पे क्या क्या करनी, कोई कैटेगरी क्रिएट करनी है। देखिए यहाँ पे इस तरह से कैटेगरी है, तो टी एन कॉफ़ी के अंदर हम ग्रीन टी नाम की कैटेगरी क्रिएट करेंगे। तो हम यहाँ पे गए प्रोडक्ट, प्रोडक्ट कैटेगरी, तो इस तरह का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप गए, यहाँ पे आपने डाला ग्रीन टी का ऑप्शन ऑलरेडी आ चुका है, तो इसको हम आप लेके कैपिटल कर लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं। तो पेरेंट्स क्या है इसके, इसके पेरेंट्स होंगे टी एन कैटेगरी में। टी एन कॉफ़ी के अंदर ही ग्रीन टी आएगी। जो भी आपको डिस्क्रिप्शन डालना है वो यहाँ पे आप पब्लिश करेंगे। यहाँ पे आप फोटो लगाएंगे, जो अगर आप फोटो नहीं लगाएंगे सपोज तो आपको ये इस तरह का कुछ आपको ब्लैंक दिखेगा। तो इनकेस आपको जो भी फोटो लगानी है तो यहाँ पे हम ग्रीन टी के आइकन को सर्च कर लेते हैं, जिससे कि अभी के लिए दिस वन लुकिंग गुड, ठीक है। तो इसको हम सेव कर लेते हैं डेस्कटॉप पे।
चूज़ इमेज पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम इसको ड्रैग कर देते हैं। ड्रैग करने का ऐसे कर देते हैं, यहाँ पे मैं इमेज हो गया। कोई और आपको फ्रंट आइकन वगैरह इमेज लगानी है तो इस तरह का हो जाएगा। सेव एंड एग्जिट पे क्लिक करते हैं, हम साइट को खोल के देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जाके देखते हैं, देखिए हमारे यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि ये हमारा मेन कैटेगरी नहीं है। ठीक है, टी एंड कॉफ़ी के अंदर भी आप देख सकते हैं, जैसे हमारे यहाँ पे फ्रूट एंड वेजिटेबल के अंदर काफ़ी सारी थी, ये मेन कैटेगरी यहाँ पे दिखेगा ना कि सब कैटेगरी, तो इसलिए हमें यहाँ पे वो नहीं दिख रहा है। इनकेस आपको सपोज यहाँ पे आइकन लगाना है तो मैं एक काम करता हूँ, ये हमने सेव कर दिया और इसको हम रिलोड कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमारा आइकन आ गया। तो इसी तरह से आप सब कैटेगरी में लगा देंगे तो इस तरह से सभी कैटेगरी में आपकी आ जाएगा आइकन। अब कैटेगरी में क्या प्रोडक्ट ऐड करना है, प्रोडक्ट पे जाते हैं तो हमें प्रोडक्ट कैसा करना है, फिजिकल डिजिटल। तो हमारा प्रोडक्ट जो रहेगा फिजिकल प्रोडक्ट है अभी के लिए। ग्रीन टी, जो भी आपको डिस्क्रिप्शन डालना है, कंटेंट डाला आपने। इमेज के लिए मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी इमेज है डेस्कटॉप पे, तो हम यहाँ पे ग्रीन टी की इमेज ले लेते हैं। पैकेजिंग की जो भी आपको एक्चुअल में ब्रांड नेम डालना है वो आप डालिए। यहाँ पे आपका इसकी यू आई डी, तो यहाँ पे हम रैंडम इंफॉर्मेशन डाल देते हैं। अभी हमें डॉलर को भी चेंज करना है तो हंड्रेड रुपीज़ का है, सेलिंग प्राइस एट्टी रुपीज़ है, कॉस्ट हमें पर प्रोडक्ट की ट्वेंटी रुपीज़ पड़ी, जिससे कि आप प्रॉफिट मार्जिन वगैरह कैलकुलेट कर पाएंगे। ठीक है, तो इन अगर आपको वेयर हाउस मैनेजमेंट करना है तो यहाँ पे आप स्टॉक डाल सकते हैं कि ये मेरे पास कितनी क्वांटिटी यहाँ पे रखी हुई है, तो उससे ज़्यादा यहाँ पे ऑर्डर लोग नहीं कर पाएंगे। तो अभी के लिए मैं स्किप कर रहा हूँ। वेट शिपिंग वगैरह आप डाल सकते हैं। अब इनके आपको जैसे साइज़ कलर इसमें होता है ना कि छोटा पैकेट है बड़ा पैकेट है, तो वो सब चीज़ें आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे कि मैंने यहाँ पे वेट कर दिया कि एक के जी वाला पैकेट है मेरे पास यहाँ पे, इसको कैसे करना है। इनकेस आपका प्रोडक्ट ऐसा है कोई इसमें वारंटी वगैरह है तो आप ऑलरेडी ऑप्शंस बना कर रख सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि क्या चीज़ ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। ठीक है, तो जैसे कि वारंटी हो गया, रैम सी पी इस तरह का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे बना सकते हैं कि प्रोडक्ट की वारंटी अवेलेबल है या नहीं, डिपेंडिंग ऑन द प्रोडक्ट. अब यहाँ पे आपके पास होता है क्रॉस सेलिंग प्रोडक्ट और रिलेटेड प्रोडक्ट। ग्रीन टी में जैसे मल्टीपल प्रोडक्ट हो सकते हैं, काफ़ी अलग अलग तरह की ग्रीन टी हो सकती है, तो यहाँ पे आप उन प्रोडक्ट को ऐड कर देंगे। तो अभी के लिए अपने पास कुछ नहीं, तो स्मार्ट वॉच को अपन ऐड कर देते हैं। ठीक है, इनके आपको एफ ए क्यू ऐड करने तो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, जो लोग क्वेश्चन पूछते हैं आप उन्हें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे जाना है आपको, यहाँ पे जाने के बाद ये आइटम अगर फीचर्ड आपको करना है तो यहाँ पे जैसे फीचर्ड ब्रांड है, यहाँ पे नीचे आपके ऑप्शन में आने लगेगा। ठीक है, अब यहाँ पे जाने के बाद जो आपकी कैटेगरी आपने उसे सेलेक्ट किया, मेन कैटेगरी और सब कैटेगरी अगर आप करना चाहें तो। ब्रांड अगर आपने बना रखा है, जैसे सपोज I T C brand का ही है, तो आप यहाँ पे I T यहाँ से जाके ब्रांड बना सकते हैं। अब इसमें बात करेंगे, यहाँ पे जो सबसे पहले इमेज दिखेगी उसको ऐड करना है, तो हमने ये इमेज दिखेगी। अब ये न्यू अराइवल है, ये बेस्ट सेलर है और ये हॉट है। ठीक है, आप इस तरह से लेबल बना सकते हैं। कोई टैक्स लगाना है तो टैक्स लगा सकते हैं। सेव एंड एग्जिट पे क्लिक किया, हमारा प्रोडक्ट ऐड हो गया। पेज को रिलोड करते हैं, ये देखिए हमारा फीचर्ड प्रोडक्ट था, हमने फीचर्ड किया था यहाँ पे कैटेगरी से, तो इसलिए हमारे फीचर्ड प्रोडक्ट में दिखने लगा। हॉट हमने दिया था, सेल प्राइस थी इसलिए हंड्रेड कट के एट्टी रुपीज़ हो गया। नीचे हमने कैमरा आई थी या स्मार्ट वॉच ऐड करी थी, स्मार्ट वॉच हमें यहाँ पे दिखने लगी है। यहाँ पे हमने एक के जी ऐड किया था, एक के जी हो गया, अवेलेबल इन स्टॉक आ गया ऑप्शन। अब इसे हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप कोई भी प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ ग्रीन की कैटेगरी में जाऊँगा, अभी मुझे सिर्फ एक प्रोडक्ट दिखेगा, मल्टीपल प्रोडक्ट होते हैं तो मल्टीपल प्रोडक्ट देखते हैं। इस तरह से आप प्रोडक्ट ऐड करेंगे। प्रोडक्ट में ऑप्शंस में जाते हैं तो जैसे मैंने बोला आपको वारंटी का ऑप्शन देना है तो यहाँ पे आप उस तरह के ऑप्शंस बना सकते हैं कि ऑप्शंस अवेलेबल है। तो प्रोडक्ट कैटेगरी के बारे में बातें हम कर ही चुके हैं। प्रोडक्ट टैक्स, जिससे प्रोडक्ट आपका फाइंड करने में आसानी होगी भाई किससे रिलेटेड प्रोडक्ट है, मोबाइल में है, इलेक्ट्रॉनिक में है, ग्रॉसरी में, तो उस तरह से आप टैक्स बना सकते हैं। अब जो मेन ऑप्शन है एट्रीब्यूट, अब यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग हो सकता है, जैसे साइजेस है, यहाँ पे आप साइजेस के अंदर या वेट है, यहाँ पे आप लीटर्स बना सकते हैं, केजी बना सकते हैं। जैसे मुझे वेट के अंदर एक ढाई सौ ग्राम का बनाना है, वेट में यहाँ पे आप देखिए जो सबसे कम है वो एक के जी है। अब मुझे ढाई सौ ग्राम का बनाना है तो मैं यहाँ पे एक और गया और मैंने यहाँ पे लिखा ढाई सौ, ढाई सौ और यहाँ पे मैं जी एम कर दूँगा ग्राम को इंडिकेट करने के लिए, ठीक है। अब मुझे सपोज का कलर चेंज करना है तो मैं वो भी कर सकता हूँ, पर अभी के लिए वो नहीं करूँगा। सेव एंड एग्जिट पे क्लिक किया तो अब एक और वेट का ऑप्शन आ गया हमारे पास ढाई सौ ग्राम। तो हम जैसे कि कोई प्रोडक्ट ढाई सौ ग्राम का है तो उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे साइजेस हो सकते हैं, शूज़ अगर आप सेल करें तो अलग साइज़ होगा, आप लड़कियों के कपड़े सेल कर रहे हैं तो अलग साइज़ होगा, बच्चों के कपड़े सेल कर रहे हैं तो अलग साइज़ होगा, तो वो सारे ऑप्शन आप बना सकते हैं। उसके बाद इनकेस आपके पास कोई ब्रांड है, ठीक है, जैसे कि आप कोई ब्रांड का सेल कर रहे हैं तो पतंजलि हो गया, आईटीसी हो गया, तो इस केस में हमें लगता है हम आईटीसी का सेल कर रहे हैं तो यहाँ पे आईटीसी लिख देंगे और बाकी इन्फॉर्मेशन उसकी वेबसाइट पे डाल के आईटीसी का लोगो लगा देंगे और सेव एंड एग्जिट। तो जब भी आप कोई प्रोडक्ट अपलोड करेंगे अगर वो स्पेसिफिक ब्रांड का है तो आपसे क्लिक कर सकते हो और चाहे तो फीचर कर सकते हैं। अगर आप इसे फीचर कर देंगे ब्रांड को तो क्या होगा, या फ्रंट में हमारे पास ब्रांड का ऑप्शन आता है, यहाँ पे वो प्रोडक्ट आपका दिखने लगेगा, ठीक है। इस तरह से आप ब्रांड को फीचर कर सकते हैं, ठीक है। प्रोडक्ट लेबल्स में जो हमने हॉट और न्यू की बात करी थी, इस तरह से सपोज किसी, अब सपोज कोई प्रोडक्ट है जिसकी एक्सपायरी डेट पास आने वाली है, ठीक है, एक साल का रह गया तो चार साल का प्रोडक्ट होता है, तो उस तरह के प्रोडक्ट को आप लोग क्लियरिंग सेल पे निकालते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे सेल या क्लियरिंग सेल लिख सकते हैं जिससे वो प्रोडक्ट जल्दी निकल जाए। ये हमने बात कर ली बेसिक। अब यहाँ पे हमारे पास शिपिंग का ऑप्शन भी है, तो बाय डिफ़ॉल्ट फ्री डिलीवरी, अगर आप सपोज मल्टीपल शिपिंग यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आप ई कॉम यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप अलग अलग ऑप्शंस भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे जैसे हमें कोई डिस्काउंट कूपन बनाना है, ठीक है, तो हम यहाँ पे यहाँ पे लिख देंगे ट्वेंटी परसेंट ऑफ, ठीक है, ये हमारा कूपन बन गया, ठीक है। अब ये प्रमोशन कूपन है या कूपन कोड है, तो ये कूपन कोड है, ठीक है। Can be use with promotion, मतलब अगर इसको यूज़ करेंगे तो यह सेल्स की प्राइस, अगर इसको नहीं सेलेक्ट करेंगे तो ये सेल की प्राइस पे वर्क नहीं करेगा। कितने परसेंट ऑफ होगा सर? टेन परसेंट ऑफ होगा।
ठीक है, और हमारा ये कूपन यहाँ पे वर्क कर गया। ठीक है, कॉपी कर लिया हमने, तो इसको आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप कस्टमर और टैक्सेशन, जैसे आपको कोई टैक्स वगैरह लग, आपको बनाना है, जीएसटी लगा लग सबने लगता है, ठीक है, तो आप उस तरह से कोई टैक्स बनाना चाहते हैं तो क्रिएट न्यू पे करके आप यहाँ पे लिख सकते हैं जीएसटी एटीन परसेंट किसी है, हाँ, और बस आपने यहाँ पे प्रायोरिटी को छोड़ दीजिए और सेव एंड एग्जिट पे यहाँ पे लो कर देते हैं, आपके पास ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे हम चलते हैं बेसिक सेटिंग। यहाँ पे आपने जो भी आपका शॉप का नेम था आपने वो यहाँ पे डाल सकते हैं, एड्रेस डाल सकते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन आता है करेंसी का, तो अब आप हमें हमारी जो अभी तक करेंसी चल रही है क्या चल रही है, वो डॉलर चल रही है, ठीक है ना। तो अब यहाँ रुपीज़ बनाना है, तो रुपीज़ पर कैसे करेंगे, हम यहाँ पे जाते हैं रुपीज़ का सिंबल सर्च कर लेते हैं, रुपीज़ का सिंबल सर्च कर लिया, यहाँ पे गए, यहाँ पे हमने डॉलर को ही चेंज कर दिया, चाहे तो हम ऐड न्यू करके भी कर सकते थे, तो हमने वो चेंज कर दिया, बाकी करेंसी को हमने डिलीट कर दिया, यहाँ पे नीचे गए हैं और सेव कर दिया, ठीक है। यहाँ पे बाकी एड्रेस वगैरह अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लिया, रिलोड करते हैं पेज को, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सब कुछ रुपीज़ में कन्वर्ट हो गया। तो इस तरह से आप यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ से कर सकते हैं। अगर इनकेस आपको कोई सेल्स चलानी है, ठीक है, तो यहाँ पे सेल के लिए फ्रंट साइड में आपको ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, तो वहाँ पे आप इसको रन कर सकते हैं। क्रिएट न्यू पे आप क्लिक करेंगे, सेल का नाम दे दिया फ्लैश सेल, जल्दी प्रोडक्ट निकालें, प्रोडक्ट क्या निकालना है हमको, ग्रीन टी निकालना है, हमने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, कितने जो भी प्राइस आपको देनी है, सेव एंड एग्जिट। तो इस तरह से आप यहाँ पे सेल भी रन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं मल्टी वेंडर की, जो मेन प्रोडक्ट है। ये तो गए बेसिक सारे फीचर्स। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, यहाँ पे हमने ऑलमोस्ट जो सारे ऑप्शन उनकी बात कर ली। अब इसके बाद में ऑर्डर प्लेस करना है, ठीक है। पहले मल्टी वेंडर से पहले हम एक चीज़ को क्लियर कर लेते हैं, ऑर्डर प्लेसमेंट को। तो हम यहाँ से टी एंड कॉफ़ी पे कैटेगरी पे गया कोई इंसान, यहाँ पे गया ग्रीन टी पे, प्रोडक्ट को यहाँ से सेलेक्ट किया, बाय नाउ पे क्लिक किया, ठीक है, जो भी था उसने अपना एड्रेस फिलफिल किया, फुलफिल करने के बाद ठीक है, यहाँ पे सीओडी का ऑप्शन है। अभी इसको कैसे हम यहाँ पे रेजर पे वगैरह को एक्टिवेट करते हैं इस पर बात करते हैं, ठीक है। और हमने यहाँ पे चेकआउट पे क्लिक कर दिया, यहाँ पे हमारा ऑर्डर प्लेस हो गया, ठीक है, ऑर्डर प्लेस हो गया। ऑर्डर प्लेस होने के बाद अब जैसे कि इस ऑर्डर पे हमें शिपमेंट करनी है, कुछ करना है, तो हम यहाँ पे जाएंगे, ऑर्डर पे जाएंगे। यहाँ पे एक और चीज़ अच्छी बात है, यहाँ पे आपको ट्रैकिंग की इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती है। तो मैं आपको ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन दिखा देता हूँ, ऑर्डर ट्रैकिंग की इन्फॉर्मेशन जिससे हम ट्रैक करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ऑर्डर आया हुआ है, हमने यहाँ पे एडिट पे क्लिक किया। एडिट पे क्लिक होने के बाद यहाँ पे हमारे पास अपडेट शिपिंग स्टेटस है, तो हमारे पास क्या है, रेडी टू शिप है, ठीक है, डिलीवर नहीं है अभी के लिए, ठीक है। हमने यहाँ पे इसको चेंज कर दिया और जो हमारे ऑर्डर इन्फॉर्मेशन थी इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पे जाते हैं। वैसे तो यूज़र अपने अकाउंट में भी खोल के देख सकता है, पर अभी के लिए हम यहाँ पे देखते हैं तो सारी इन्फॉर्मेशन इस तरह से आ जाएगी, आपको अपना अकाउंट खोल के देखने की ज़रूरत कोई नहीं है।
इस तरह से आप शिपिंग इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं एंड आप जो भी प्राइसिंग है वो अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे अभी हम फ्री शिपिंग का यूज़ कर रहे हैं। इस तरह से अगर इनकेस आप कोई और कंपनी यूज़ कर रहे हैं जो मैंने बोला था मैं आपको बताता हूँ, तो वो आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। जैसे आप शिप रॉकेट से यूज़ करें, शिप रॉकेट की ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे डाल सकते हैं, तो ऑटोमेटिकली यूज़र के एंड में वो सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे बाई डिफ़ॉल्ट बना के रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं। क्योंकि जैसे शिप रॉकेट आप यूज़ करते हैं इन केस में तो उसमें बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, आपके पास twenty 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 five options होंगे जिनसे आप शिप कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू द लोकेशन आप यहाँ से बेस्ट रेट देखने के बाद यहाँ पे भी अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास एडवांस सेटिंग में आता है कि आपको शॉपिंग कार्ट में अनेबल करना है, विश लिस्ट, कंपेयर टैक्सेस, तो इनकेस कोई डिफ़ॉल्ट टैक्स लगाना है तो आप कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह के सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। आपको रिव्यू का ऑप्शन देना है या नहीं देना अपनी साइट पे, ये काफ़ी सारे ऑप्शन है। ये डिपेंडिंग ऑन द यूज़र आप इसको अनेबल और डिसेबल अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब हम चलते हैं मार्केट प्लेस पे। ठीक है, तो मार्केट प्लेस में क्या है, बेसिकली दूसरे लोग भी प्रोडक्ट आपके पे सेल कर सकते हैं और वो अपने खुद के स्टोर बना सकते हैं और सेल कर सकते हैं। तो एक ऑप्शन तो है कि आप वेंडर यहाँ से ही बना सकते हैं, क्रिएट ए न्यू वेंडर। दूसरा ऑप्शन क्या है कि हम लोग एक काम करते हैं कि हम लोग इस साइट को प्राइवेट विंडो में खोल लेते हैं। कुछ इस तरह के देखिए, हमने जहाँ जहाँ पे लोगो लगाया हुआ है या फिर कोई इमेज अपलोड करी है कि प्रोडक्ट हमने अपलोड किया है तो अपलोड हो गया। जैसे ही आप सभी प्रोडक्ट अपलोड कर देंगे, पुराने प्रोडक्ट डिलीट कर देंगे, तो ये सारी पूरी आपकी फ़ोटोज़ आपको यहाँ पे दिखने लगेगी। अभी हम बात करेंगे कैसे हम ये स्लाइडर को अपलोड कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। तो उससे पहले हम बात करते हैं रजिस्ट्रेशन पे आप जाएंगे, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा वेंडर का। तो यहाँ पे हम एक डेमो नाम से अकाउंट पूरा बनाएंगे और यहाँ पे हमारा ये हमने सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन भर दी। अब इसके बाद डायरेक्ट अप्रूवल नहीं होगा अकाउंट का, ठीक है, अकाउंट यहाँ पे खुल जाएगा पर अप्रूवल नहीं होगा। ठीक है, ठीक है, तो कैसे यहाँ पे अप्रूवल होगा, तो अप्रूवल के लिए हमको वापस अपने एडमिन पैनल में जाना होगा। यहाँ यहाँ से हमने इसको अप्रूव कर दिया। अप्रूव करने का जैसे हम रिलोड करेंगे अब हमारा डैशबोर्ड यहाँ से खुल जाएगा। अब कोई भी प्रोडक्ट हमें अपलोड करना है, सेम जैसे वहाँ पे अपलोड करते थे सेम उसी तरह से हम यहाँ पे प्रोडक्ट अपलोड कर सकते हैं। जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप सब यहाँ पे फिल फिल कर दी।
अब जैसे यहाँ पे हमने प्रोडक्ट अपलोड किया, ये भी डायरेक्ट वहाँ पे अपलोड नहीं होगा, यहाँ पे भी पेंडिंग लिख के आएगा। इसके लिए फिर से हमें मेन डेस्क मेन एडमिन पैनल पे जाना होगा हमको वापस। जो भी हमारा मेन एडमिन होगा वो इसको अपडेट करेगा, eCommerce में जाएगा, प्रोडक्ट्स में जाएगा। प्रोडक्ट्स में यहाँ पे हमें को दिख जाएगा पेंडिंग, एडिट पे हमको क्लिक करना है, राइट हैंड साइड पे हमारे पास ऑप्शन है पब्लिश। तो डायरेक्ट अपलोड नहीं होगा। यहाँ सेटिंग्स हम चेंज कर सकते हैं कि डायरेक्ट अप्रूव हो जाए तो बात अलग है, तो डायरेक्ट अप्रूव हो गया। अब शिपिंग किसकी रहेगी, शिपिंग आपकी रहेगी। तो जैसे ही कोई कोई इसका ऑर्डर प्लेस करेगा वो ऑर्डर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो इस केस में हम ये करने वाले हैं कि हम एडमिन से ऑर्डर प्लेस करवाते हैं। तो हम जैसे गए डेमो स्टोर पे, कुछ इस तरह का स्टोर, कुछ इस तरह का स्टोर आपको दिखेगा। तो यहाँ पे जाने का ऐड टू कार्ट का आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। ऐड टू कार्ट में जाने के बाद आपने जैसे इसे ऐड कर लिया, आपने चेकआउट पे सक्सेसफुली क्लिक किया, जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन थी आपने फुलफिल करी और यहाँ से ऑर्डर आपने प्लेस कर दिया। तो अब ये ऑर्डर क्या होगा, यहाँ पे अगर आप जाएंगे ऑर्डर्स में तो दिख भी जाएगा कि आपको ये ऑर्डर है, ठीक है, यहाँ पे भी, पर आपको जो वेंडर है उसके साइड भी आपको यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दिखेगी। और यहाँ से आप स्टेटस अपडेट करेंगे, मेरे पास रेडी टू पिक है अपने, हाँ आप आके हाँ कलेक्ट कर सकते हैं। तो फिर वहाँ से बाकी सारी सेटिंग्स होगी रेडी टू, बाकी इन्फॉर्मेशन जो अपडेट होगी वो वहाँ से अपडेट होगी। तो इस तरह से कर सकते हैं। अब जैसे वेंडर को कितना कमीशन क्या मिलना है, ठीक है, सेलिंग प्राइस वो आप यहाँ से सेल करेंगे कि जो भी आपकी सेटिंग्स से कि कितने परसेंट कमीशन आप डिफ़ॉल्ट कमीशन वेंडर से चार्ज करेंगे, इट can be ten percent, ठीक है। पर जब भी कोई विड्रॉल करेगा तो उसकी फ़ीस कितनी होगी वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, जो भी आपको फ़ीस सेट करनी है इस तरह से आप यहाँ से सेट करेंगे। तो हमने बात कर ली eCommerce स्टोर के बारे में, सिंगल वेंडर और मल्टी वेंडर। अब बात करते हैं जैसे कि जो फ्रंट साइड पे हमारे पास स्लाइडर का ऑप्शन था उसे कैसे एडिट करना है। यहाँ पे स्लाइडर का ऑप्शन लिखा हुआ है, यहाँ पे जाना है आपको, एडिट पे क्लिक करना है, स्लाइडर की इमेज का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आएंगे, मतलब कि अगर जैसे कि मेरे पास ऑलरेडी एक इमेज है, आपको डेस्कटॉप पे अपलोड करना है तो कैसे अपलोड होगा, साइजेस लिखे हुए हैं तो इन साइजेस के अकॉर्डिंग आप अपना बनाएंगे और उसको अपलोड आप कर देंगे। तो मैं इसे अपडेट कर देता हूँ, सेव एंड एग्जिट पे क्लिक कर देता हूँ। मेन साइट पे वापस जाते हैं, चेक करते हैं हमारे अपलोड हुआ नहीं है, तो यहाँ पे अपलोड हो चुका है। तो क्वालिटी ज़्यादा अच्छी मैंने डाउनलोड नहीं करी थी तो इसलिए वैसा आप अदरवाइज़ इसको आप इस तरह से अपडेट यहाँ से कर सकते हैं। अब आता है कि हमें कैश ऑन डिलीवरी नहीं, हमें पेमेंट चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास पेमेंट मेथड, रेजर पे वगैरह सब कुछ अवेलेबल है, तो आप रेजर पे पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग में आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आपकी जो भी आपके रेजर पे की की है वो सब यहाँ पे आप डाल सकते हैं। मीडिया में आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जो भी आपने फाइल अपलोड करी उसे आप अपलोड या डिलीट कर सकते हैं। इन केस आप मल्टी वेंडर ऑप्शन को यूज़ नहीं करना चाहते, देन आप प्लगइन्स में जाएंगे, यहाँ पे आपको बहुत सारी प्लगइन्स दिख जाएंगे, इसमें काफ़ी सारे जो फीचर्स हैं वो एड ऑन बेस में है। तो आप यहाँ से जैसे मल्टी वेंडर का प्लेस है तो उसे आप डीएक्टिवेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग।
यहाँ से अगर सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको जनरल सेटिंग्स की आपको जो सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, जो भी आपको जैसे आपको मैंने बोला था आपको की डालनी है अपने इसकी परचेस कोड डालना है, या फिर आपको सोशल लॉगिन जैसे फेसबुक या उससे आपको लॉगिन कराना है, वो सारे ऑप्शंस भी आपको यहाँ से मिल जाएंगे। नॉट ओनली दैट, आपको यहाँ पे अगर आपको जैसे कोई परमिशन लेवल वगैरह आपको चेंज करनी है, वो सारी चीज़ें भी आपको यहाँ से मिल जाती हैं। और जो सबसे अच्छी बात है वो इसमें आपको एक्टिव लॉग का ऑप्शन मिल जाता है। एक्टिव लॉग के ऑप्शन से क्या होता है, किसने क्या चेंजेस करे अब तक और कौन से डिवाइस से क्या लॉगिन थे, वो सब आपको पता चलता रहता है। तो इस तरह से आप एक मल्टी वेंडर साइट को बना सकते हैं और एक काफ़ी अच्छा बिजनेस अपने लिए जनरेट कर सकते हैं। इस रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। बाय द वे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है। ऑलमोस्ट मैंने सभी चीज़ें बेसिक जो सारी चीज़ें तुमने कवर कर ली, जैसे हमने ब्लॉग कवर नहीं किया तो यहाँ पर सिंपल आपके पास ब्लॉग का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको फ्रंट साइड में आपको ब्लॉग का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जो भी आप यहाँ से आर्टिकल लिखेंगे वो डायरेक्टली इस कैटेगरी में यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो होने लगेंगे। कोई भी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में भरेगा तो यहाँ पे आपके पास एक जगह कॉन्टैक्ट में इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पे वो सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें मैंने जो स्किप करी है वो वेल नोन चीज़ें जो आप एक देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इस तरह से आप एक कंप्लीट मल्टी वेंडर वेबसाइट बना सकते हैं। तो इसको बनाइए, यूज़ करिए। कोई डाउट आता है तो मुझसे पूछिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।